हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप सभी। तो आज हम क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे हमारी एक्सरसाइज 2.2 का। तो देखिए, जो ये एजेस वाले क्वेश्चन होते हैं तो इनमें बच्चों को थोड़ी सी कंफ्यूजन रहती है कि करना क्या है। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूँ कि जिससे आपको आगे कभी भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होगी। तो देखिए होता क्या है, सपोज कीजिए हमारे पास कोई भी दो पर्सनस हैं और उनकी प्रेजेंट एजेस की बात करते हैं। तो मान लें हमारे पास कोई एक पर्सन है जिसकी कुछ प्रेजेंट एज के बारे में हमको पता है। तो सपोज़ कीजिए हमारे पास कोई एक पर्सन है एक्स, ये एक्स क्या है, उसकी प्रेजेंट एज। सबसे पहले यहाँ पर हम लिख लेते हैं प्रेजेंट एज। अगर हमारे पास मान लीजिए कोई एक पर्सन है, उसकी प्रेजेंट एज कितनी है एक्स, उसकी प्रेजेंट एज कितनी है एक्स, तो ये हमें पता है। अब देखो बात क्या करता है, वो प्रेजेंट एज से कब कहाँ जा सकता है, फ्यूचर में। तो वो फ्यूचर के लिए जो वर्ड यूज़ करता है वो वर्ड यूज़ करता है later, that means 4 years later. तो देखिए अगर हम आज उसकी प्रेजेंट एज एक्स मानकर चल रहे हैं तो 4 साल के बाद that means 4 years later, अब उसकी जो एज है हमारे पास, अब वो क्या होने वाली है, एक्स प्लस 4। तो हमने बस यही काम करना है। अगर वो फ्यूचर की बात करेगा that is 4 years later, तो उसकी एज कितनी हो जाएगी हमारे पास, एक्स प्लस 4। अगर हम वो बोलता 2 ईयर्स लेटर, तो 2 ईयर्स लेटर का मतलब क्या हो जाता, तो 2 साल के बाद अब उसकी एज कितनी हो जाती, एक्स प्लस 2। तो प्रेजेंट एज से वो फ्यूचर की तरफ बढ़ता है और दूसरे केस में वो क्या कर सकता है, फ्यूचर से सॉरी प्रेजेंट से वो पास्ट में जा सकता है। तो पास्ट के लिए वो कौन सी वर्डिंग यूज़ करता है, that is 4 years ago, 4 years ago. तो 4 इयर्स एगो के लिए हमारे पास क्या आ जाएगा, अब प्रेजेंट एज उसकी एक्स है तो 4 साल पहले उसकी एज क्या हो जाएगी हमारे पास, एक्स माइनस 4। अब उसी तरह से अगर वो हमसे ये बोल देता कि 3 इयर्स एगो, एगो का मीन्स उसने पहले की बात की है, तो 3 साल पहले उसकी एज कितनी होगी, एक्स माइनस 3। तो बस आपको इन बात का ध्यान रखना है कि सबसे पहले आपने ऑलवेज उसकी प्रेजेंट एज को कुछ सेलेक्ट करना है। अगर उसने 4 इयर्स लेटर बोला है तो ना कभी-कभी वो लेटर की जगह यहाँ पे हैंस भी यूज़ कर लेता है, 4 ईयर हैंस। लेटर और हैंस का मतलब एक ही होता है।
तो जब वो लेटर या हेंस की बात करेगा तो फ्यूचर में उसकी एज कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस फोर। अगर टू ईयर्स लेटर बोला है तो एक्स प्लस टू। अगर वो एगो का यूज़ कर रहा है that is four years ago, four years ago, three years ago, तो हम एक्स माइनस फोर और एक्स माइनस थ्री कर देंगे। तो बस आपको बेसिक सा यह काम करना है। सबसे पहले ये काम करना है जब भी हमारे पास एजिस को रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है। तो अब आपको जो ये हम क्वेश्चन करेंगे वो बहुत ही ईजी लगने वाला है। देखिए तो देखो बच्चों, क्वेश्चन में उसने हमें क्या गिवन है, the ages of Rahul and Harnoor are in the ratio five ratio seven. अब जो ये एजेस की बात कर रहा है वो क्या बात कर रहा है, उनकी प्रेजेंट एजेस की बात कर रहा है। अगर उसने कुछ मेंशन नहीं किया कि four years later, three years later और एजेस की बात कर रहा है इनके बिना, तो वो प्रेजेंट एजेस होती हैं always. The ages of the Rahul and Harnoor are in the ratio five ratio seven. तो सबसे पहले हम रेशो में गिवन है और रेशो में अगर गिवन होता है तो एक्चुअल एजेस क्या होंगे वो आप सभी को लिखना आता है। तो हम सपोज कर लेते हैं, सपोज यहाँ पर आपने वर्ड प्रेजेंट जरूर लिखना है कि प्रेजेंट एज जो है हमारे पास ऑफ राहुल बी कितनी हो जाएगी, फाइव एक्स, क्योंकि फाइव रेशो सेवन है। तो उसी तरह से हम सपोज कर लेंगे कि जो प्रेजेंट एज है हमारे पास ऑफ हरून बी सेवन एक्स, तो ये उसकी फाइव एक्स प्रेजेंट एजेस होगी और सेवन एक्स उसकी हरनूर की एजेस होगी। तो अब उसने बोला है फोर इयर्स लेटर, तो देखिए फोर इयर्स लेटर बोला है उसने, तो अब लेटर है तो डैट मीन्स वो फ्यूचर की बात कर रहा है, चार साल आगे बोल रहा है। तो यहाँ से हम लिखते हैं कि अब फिर से वही हमने फिगर बना लेनी है कि ये क्या थी हमारे पास प्रेजेंट एज, ठीक है, और फिर यहाँ से हमारे पास आ जाएगी उसकी फोर ईयर्स लेटर की बात करेंगे। तो अब देखिए यहाँ से पहले उसकी एज हमारे पास फाइव एक्स थी और इसकी सेवन एक्स थी, तो फोर इयर्स लेटर के बाद इनकी अब एज क्या हो जाएगी हमारे पास five x plus four and seven x plus four. तो फोर इयर्स लेटर राहुल और हरनूर की एजेस क्या हो जाएंगी आपके पास five x and seven x plus four. तो हम यहाँ से लिख लेंगे कि उसके बाद उसने बोला है कि four years later sum of their ages will be fifty six year. तो ये हमारे पास प्रेजेंट एजेस थी, फिर उसने फोर इयर्स लेटर की बात की तो हमने क्या कर दिया उसकी फोर इयर्स लेटर एजेस निकाल ली, वो आ जाएंगी आपके पास अब five x plus four and seven x plus four. तो अब वो बोलता है कि चार साल बाद उनकी एजेस का सम कितना हो गया फिफ्टी सिक्स। तो यहाँ से देखिए हमने उनकी फोर इयर्स लेटर उनकी एजेस निकाल ली। तो according to question तो इनका सम हमारे पास कितना हो जाएगा, 56। तो ये 5 बनाइए 7, तो ये आ जाएगा आपके पास twelve x, four four the eight, fifty six. तो ये फिफ्टी सिक्स माइनस एट आ जाएगा आपके पास 48। तो यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी 48/12। तो इसका आंसर आ जाएगा आपके पास x is equal to 4। तो ये आ गया हमारे पास x is equal to 4। अब ये हमारे पास जो x आया है वो किसकी वैल्यू आई है, x की। तो यहाँ से हमारे पास राहुल की एज आ जाएगी, राहुल की एज कितनी थी हमारे पास फाइव एक्स, मतलब फाइव मल्टीप्लाई फोर। राहुल की एज हमारे पास कितनी आ जाएगी 20। और फिर हम निकाल लेंगे हरून की एज, वो हमने सपोज की थी सेवन एक्स, तो वो आ जाएगी आपके पास 28। तो डैट मीन्स हमारे पास राहुल की एज कितनी आ रही है 20 एंड हरून की एज कितनी आ रही है 28। तो अब हम करते हैं इसकी वेरिफिकेशन। तो देखिए जो हमारे पास राहुल था उसकी एज आ रही थी 20 और जो हरून था उसकी एज आ रही थी हमारे पास 28। तो वेरिफिकेशन करते हैं। देखिए तो सबसे पहले उसने बोला कि उनकी एजिस का रेशो कितना है, फाइव रेशो सेवन। तो हम इनकी एजिस का रेशो ले लेते हैं। तो ये 5 के टेबल पे हमारे पास 4 के टेबल पे कटिंग हो रही है, तो ये आ गया five by seven, that means five ratio seven. उसके बाद उन्होंने बोला कि 4 इयर्स लेटर, अब ये उनकी प्रेजेंट एजेस हैं, तो जब हम 4 इयर्स लेटर की बात करेंगे तब उनकी एजेस कितनी हो जाएंगी, राहुल की हो जाएगी 24 और हरनूर की हो जाएगी 32। अब बोलता है कि इन दोनों का सम कर कर इनकी एजेस का सम कितना आ रहा है 56। तो अब आप 46 प्लस 32 ऐड कर लेंगे तो आपके पास आ गया 56। दैट मीन्स हमने जो एजेस निकाली हैं वो करेक्ट हैं। तो बच्चों होप सो आप सभी को ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ रहे हैं। सभी बच्चों ने इन क्वेश्चंस को एक एक दो दो बारी ज़रूर अपने आप कर कर देखना है। बेटा जब तक आप खुद से इनको ट्राई नहीं करोगे तब तक आपको क्वेश्चंस नहीं आने वाले, तो खुद से ट्राई करो। अगर आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की नीड है तो हमारी वेबसाइट पर जाएं, वहाँ पर आपको ढेर सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो लिंक जो वेबसाइट का है वो मैंने नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।